हर माँ को ये टेंशन रहती है कि सुबह सुबह बच्चे को क्या हेल्दी दें और ऐसा क्या दें कि टिफ़िन पूरा खाली आए। तो चलिए आज एक और बहुत हेल्दी, सुपर हेल्दी मैं बोलूँगी रेसिपी शेयर कर रही हूँ और हर बच्चे को पसंद आएगी और टिफ़िन आपको खाली ही मिलेगा। उसके लिए क्या किया है, यहाँ पे मैंने सूजी ली है और उसमें तीन से चार चम्मच आप दही डाल दीजिए। आधा कप सूजी है यहाँ पे, तीन से साढ़े तीन चम्मच या चार चम्मच, आप नॉर्मल चम्मच की बात कर रही हूँ, दही डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक डालिए और इसको मिक्स करके पाँच मिनट के लिए रख दीजिए, क्योंकि भाई सुबह उतना टाइम ही नहीं रहता कि हम पंद्रह बीस मिनट रखें। हर माँ को सुबह सुबह का समय जो होता है ना, बहुत भागम भाग वाला जाता जाता है, जिसको मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ। इसको मिक्स करने के बाद आप इसको साइड कर दीजिए। अब मैंने यहाँ लिया है कॉर्न, मटर और इनको हल्का सा क्रश कर लूँगी, बिल्कुल दरदरा हो जाए ताकि बच्चे के मुंह में ही ना आए, ऐसा भी ना लगे कि मैं मैं नहीं खाऊंगा या मैंने छोड़ दिया। जिनके बच्चे कॉर्न या मटर नहीं खाते ना, वो उनके बच्चे भी ये खा के आएंगे, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि हल्का सा दरदरा क्रश कर दीजिए। अब क्या किया है, पाँच मिनट बाद सूजी को उठाया है, हल्का सा थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाएंगे और इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। अब उसके बाद क्या करना है, जितनी भी सब्जियां आप डालना चाहें ना, सब यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो मैंने कॉर्न और मटर का मिक्सचर तो डाल ही दिया है, इसके साथ साथ मैं और भी चीज़ें ऐड करने वाली हूँ इसमें, जो कि ऑप्शनल है। आपके बच्चे को जो आप खिलाना चाहते हो मैं बोलूँगी वो डालिए, बल्कि मैं कहूँगी सब चीज़ें खाने की आदत डालिए। इस तरीके से बच्चों को हर चीज़ का टेस्ट आ जाता है। मैंने यहाँ बारीक कटा हुआ प्याज डाला है, धनिया डाला है और गाजर है और ढेर सारा पनीर डाला है। तो और साथ साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ब्लैक पेपर, हल्का सा स्प्रिंकल करना है क्योंकि छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं, बहुत स्पाइसी नहीं कर सकते। भोज की मैंने सीजनिंग डाली है, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, इस तरीके का। अगर सीजनिंग ना हो तो यहाँ पे चाट मसाला वगैरह आप डाल सकते हैं, बस और कुछ नहीं डालना है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल थिक बैटर बन के देखिए रेडी हो गया है। हल्का सा यहाँ पे आप मीठा सोडा डाल सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, दोनों ही ऑप्शन मैं दे रही हूँ, स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो यहाँ पे इनो दो तीन चुटकी डाल दीजिए या दो तीन चुटकी यहाँ पे मीठा सोडा डाल दीजिए। अब यहाँ प्योर लकड़ी घानी ब्रांड का मैं ऑयल ले रही हूँ। देखिए बच्चों को देने की बात होती है तो थोड़ा प्योर देते हैं हम, माएँ कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी हम दें। तो जब सब कुछ हेल्दी कर रहे हैं, प्रोटीन डाइट देने की कोशिश कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो इतना दो तीन चम्मच ऑयल में जब ब्रेकफास्ट बन सकता है, बच्चों का टिफ़िन बन सकता है, तो कोशिश करिए हेल्दी ऑयल भी चूज़ करिए, क्योंकि आजकल हर चीज़ में मिलावट हो रही है। तो बेस्ट ऑप्शन है कि बच्चों को हेल्दी देने के लिए घर पे बनाइए और अच्छा बनाइए। मैंने अप्पे पैन में इसके अप्पे बना लिए थे और ये देखिए कुकीज़, ये भी घर के बने हैं, इसकी रेसिपी आपको मेरे पेज पे मिल जाएगी। फ्रूट्स में मैंने अनार रखे हैं और अच्छे से मैं इन अप्पों को रख दूंगी।
हाई प्रोटीन अप्पे हैं क्योंकि पनीर भी है और सारी वेजिटेबल्स हैं, तो बच्चे बहुत प्रेम से खाएंगे और इजी भी रहता है बच्चों के लिए। मेरी बेटी एल के जी में है तो मैं जनरली उसको इस तरीके के फिंगर फूड देती हूँ। वैसे पूड़ी, रोटी, पराठा भी देती हूँ, लेकिन इस तरीके का जब भी दो ना तो हंड्रेड परसेंट होता है कि फिनिश होके आता है, क्योंकि बच्चे को बहुत ईजी लगता है वन वन लेके घूमते टहलते खा लेने में। तो आप कब बना रहे हो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और ऐसी और भी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़ जाइएगा। तब तक के लिए मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। राधे राधे।